सब्सक्राइब करें कुकिंग वित अनीता को और नए रेसिपीज देखने के लिए बेल आइकॉन दबाएं हलो नमस्कार स्वागत है हमारी यूटूब चैनल कुकिंग वित अनीता में आज मैंने अपने के जिर में एक राइस्थानी सब्जी वॉगरी की सब्जी बनाई हो जिसे आण मतर के साथ मैंने मनाया वैसे तो फैको सिर्फ आण के साथ चैनलगे टिया sNews बनती है आप इससे बाजरी का सुग्रा मक्य की रोटी या दाल चागल रोटी किसी के साथ भी खा सबते हैं बहुत ही लाजवाब सब्जी लगती है और बहुत चल्दी बन जाती है और चल्दी हमारे in my family मिल्कर बनाते हैं इस मोगरी आलू मटर के साथ मोगरी मिटर की सबची बनाने के लिए देखे मैंने यह दाइसोग्राम मोगरी लिया और ऐसे पतले पतले लंबे-लंबे लेगे मुझे तो मूली के फल होते हैं यह इसे कच्चे-कच्चे ही ने बड़े-बड़े हैं तो एक साथ बड़े-बड़े कर दे और अगर छो साथ होगे मिलाकर हसे काटने में सुविधा होगी तो सबसके एक साथ करके इसके सारी के साथ जो च्केसब होगे फिर पीड़े-लंबे-लंबे-लंबे ऐसे काते हैं जाके डीकोन करें इसके साथ जो मिलाएंगे आलू या मतर या मुगॉली जो भी आप मिलाना चाहें उसकी तयारी भी आप कर लें तो मैं इसमें थोड़े से मतर मिलाओंगे एक मुठी मतर है और ये एक वो खट्टे वाले चो टमाटर होते हैं देशी टमाटर चाहें सलाद वाले तमाटर नडाले उसे बारेक बारी काट लिया एक हरी मिर्ची को इसमाटर को ग्रेट कर लिया और ये एक छोटा अबला हुगा आलू उसे इस तरह से काटके रख लिया हो अब सबसे पहले मैं इस मोगरी को थोड़े सा एक मिनट के लिए उभा लोगी तो उबाल देते हैं तो इसे उबालने के लिए मैंने गाइस के ऊपर कड़ाई रखी है और मीडियम फ्लेव पे कड़ाई को रखा है उसमें एगलास पानी डाल देखिए पानी गरम हो चला है तो अब मैं इसमें थूड़ा सा हाफ टीजपून नमक डाल दे और हाफ वन फोर तो देखिए इसमें उबाल आ गया और इसे हम एक मिनट तक उबलने देरें एक मिनट हो गए मैं गैस बंद कर दे रही हूँ और इसे छोड़ेंगे नहीं इसमें पस इसे चन्नी मेरा चान निकाल लीजें तो दिखिए इसे मैंने ऐसे निकाल लिया और अब तो मैं इसी कड करके मैं वापस इसी कडाही में सब्सक्राइब को बनाओंगी तो सबसे पहले मैं इंकाइस को मिडियम फ्लेम पे रख करके कडाही रख दी हूँ और इसी चमच से इस सर्विनी स्पून से एक चमच मैंने डिफाइंड ओयल डाला है आप अपनी प्रसंद का तेल सर्सों ते हींग डाल रही हूं इसमें यह पांच फोरं डालते हैं इसमें की सर्सों जीरा कलाउजी सौफ मेथी है राना मेथी है इसे मैं पर दें तो यह डाल देलेगे आप चाहें तो थोड़ी सी राई भी आप डाल सकते हैं यह अच्छी तरह से चटक जाए रटकने के बाद ही और ये छोटे लाली लिप्स तो मैं इसे भी मिला रहे हैं, फल्टा सब चला ले आ, गैस को सिल्टर दे और इसमें हाफ टीज को हल्डी पाउडर पहले डाल दे और ये जो मैंने उबले हुए आलू लिये थे न, वो डालते रहे हैं, ये मटर डाल दे रहे हैं, और इसे 30-35 तेकंड इसे इसमें भूनी है, गैस को थोड़ा सा लो मिडियम फ्लेम पे कर ले, तो देखिए ये आलू और मटर भून गए अच्छी तरह से, अब इसमें ये जो टमाटर काटे थे न, मैंने वो टमाटर डाल दे रहे हैं, आप इसे स्वाद के हिसाब से आप नम्मक डाल दे, मिला दे और टमाटर को फलका सा गल जाले दे, इसे 30-35 सेकंड के लिए ढख दे, तो दीखिए ये 35 सेकंड होंके, मैं अच्छी तरह से, बोगरी जो है, उसे इसमें डाल दे रहे हैं, अब इसमें मैं सारे मसाले डाले दे, तो हल्दी तो मैं डाली चुकी हूं, अब इसमें थोड़ा सा तेज मसाला चाहिए होता है, तो मैं लगबग 2 टेबले स्पन, इसमें भनिया पाउडर मिलाई हूं, और थोड़ा सा तीखा चटपटा अच्छा लगता है, तो वन टेबले स्पून मैं इसमें लाल मिर्स पाउडर मुला रहे हैं, अब लेकिन गास को आप सिम कर ले, मसाले बशाले डालने के बाएब गास को बिलकुल सिम कर दे, वापस इसमें, 30-35 से के लिए ढख दे, और यह सबजी बस बना कर रखे नहीं, इसे गरम गरम ही खाए, जब खाने की पूरी तयारी हो जाए, तो इस सबजी की भी तयारी करके रखे, और बस बनाए, बिलकुल 10 मिनट के अंदर यह सबजी बन के तयार हो जाती है, तो देखें, सीन पे मैंन 35 से केंड इस पकाया और यह सबजी बन के तयार हो गई है, पस में इसे वापस ढख देती हूं, और कैस को बंद कर देती हूं, और चलिए इसे गरमा गरम सर्व करते हैं, तो देखें, आलू, मटर और मोगरी की सबजी बन के तयार हो गई, एक दम चटपटी और चटाकेदा सबजी है, आप इसे किसी भी सीजन में खाएं, यह अच्छी ही लगती है, और खासकर सब्दी के दिनों में तो यह बहुत ही अच्छी लगती है, जगपट तैयार भी हो जाती है, तो आप इस मोगरी मटर और आलू की सबजी बना कर खाएं, फिर मुझे बताएं, यह आपक कि अवाव जाती है, अज